जय हिंद। भाई बात कर रहा हूँ आईटीआई प्रशिक्षण अधिकारी के रिक्रूटमेंट को लेकर। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको क्लियर करूँगा कि देखो भाई, ये जो रिक्रूटमेंट है जिसका जिस तरह से प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर बताया गया है कि भाई ये जो एग्ज़ाम है इसका सितंबर जो डेट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं भाई, कौशल विकास संचालनालय के अंतर्गत प्रशिक्षण अधिकारी के पद हेतु भर्ती यहाँ पर सितंबर बताया गया है। लेकिन पिछली वीडियो में मैंने आपको क्लियर किया था कि भाई ये डेट एक्सटेंड होना अब तय है, क्योंकि अभी तक जो है डिपार्टमेंट की तरफ से रूल बुक नहीं आया है। अगर ये एग्ज़ाम आपका सितंबर में होता भाई, आप देख सकते हो सब इंजीनियर का जो है यहाँ पर रूल बुक डिपार्टमेंट की तरफ से जारी हो गया है और सितंबर में यहाँ पर एग्ज़ाम है, ठीक है। लेकिन एमपीटीओ की वैकेंसी लगभग इस एक साल में तीन बार इसकी डेट को पोस्टपोन किया जा चुका है। ये भर्ती जो 2019-20 में आना था वो एक्सटेंड होकर यहाँ 2022 के एंड मतलब 2023 तक ही इसको मतलब ये है खींच कर ले जाया जा रहा है, ठीक है, इस रिक्रूटमेंट को। लेकिन जो इसमें डेट बताया है भाई कि यहाँ पर सितंबर में जो है इसका एग्ज़ाम होगा, तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो इसका जो रूल बुक है भाई वो इस मंथ में आ जाना चाहिए था, क्योंकि लगभग एक से डेढ़ महीने के पहले यहाँ पर जो है डिपार्टमेंट रूल बुक दे देता है, ठीक है। अब इस बार भाई व्यापम का क्या शेड्यूल है भाई ये तो हम क्लियर नहीं कर सकते, लेकिन जिस तरह से अगर भाई देखा देखा जा रहा है कि यहाँ पर जो है डिपार्टमेंट ने जिस तरह से यहाँ पर जो है देखो ना तो इन्होंने कैलेंडर को अपडेट किया है कि भाई अगर डेट को एक्सटेंड कर रहे हैं तो कैलेंडर को भी इन्हें अपडेट कर देना चाहिए, ताकि एक न्यू जो है अपडेट यहाँ पर मिल जाए स्टूडेंटों को कि भाई अगला जो यहाँ पर एग्ज़ाम शेड्यूल है वो यहाँ पर फिक्स हो गया है कि भाई इस डेट में एग्ज़ाम होगा। नहीं तो भाई यहाँ पर जो सब इंजीनियर का यहाँ पर डेट आप बताया गया है तो उसके अकॉर्डिंग फिर सब चल जाना चाहिए। भाई यहाँ पर सब इंजीनियर की जो है एग्ज़ाम डेट आ गई है, इनका रूल बुक भी जो है सब इंजीनियर वालों का डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अब बचा है केवल एमपीटीओ, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी स्टूडेंट भाई एमपीटीओ की तैयारी कर रहे हैं उनको थोड़ा सा और पेशेंस रखना होगा। बाकी देखो एक चीज़ तो मैं आपसे कहता हूँ भाई, एमपी गवर्नमेंट के बारे में तो मैं कुछ ना ही बोलूँ तो बेटर होगा, क्योंकि यहाँ पर जो एमपी गवर्नमेंट है, ठीक है, इसने लगभग अगर मैं बात करूँ तो पाँच साल से कोई ऐसी भर्ती आईटीआई स्टूडेंट के लिए नहीं निकाली है जिसमें एक आईटीआई स्टूडेंट भाई परमानेंट जो है अपना रिक्रूटमेंट ले सके, ठीक है, परमानेंट जॉब ले सके। एमपीपीजीसीएल में रिक्रूटमेंट आया था, इसको भी जो है जो है डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिया इस भर्ती को, और आउटसोर्स के माध्यम से वहाँ पर भर्तियाँ चल रही हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको भी कुछ चीज़ें भाई समझनी होगी कि जिस तरह से एमपी गवर्नमेंट में ये जो चीज़ें चल रही हैं तो इस पर आपको भी कहीं ना कहीं ध्यान देना होगा कि लगभग अगर मैं बात करूँ तो लगभग पाँच साल में कोई भी एमपी गवर्नमेंट का रिक्रूटमेंट ऐसा नहीं आया है जिसमें एक मध्य प्रदेश के स्टूडेंट को भाई स्टेट गवर्नमेंट की जॉब में परमानेंट रोजगार मिल सके, ठीक है। अभी भी जो इसका शेड्यूल है भाई वो 2019 का था, ठीक है, 2019 या 20 में इस रिक्रूटमेंट को यहाँ पर जारी करना था, तो उस डेट को एक्सटेंड करते करते जो है यहाँ पर 2000 कहीं ना कहीं ये भाई, अब मैं बताता हूँ आपको, ये जो सितंबर आप डेट देख रहे हो भाई, ये सभी स्टूडेंट देख रहे हैं और लगभग जो स्टूडेंट तैयारी कर रहा है वो ये डेट देख देख के थक चुका है। तो कहीं ना कहीं भाई इस डेट को या तो अपडेट करना चाहिए कि भाई अगला आपका क्या है, ठीक है, या फिर कोई ना कोई अपडेट डिपार्टमेंट की तरफ से जारी करना चाहिए यहाँ पर टीओ की भर्ती को लेकर, क्योंकि स्टूडेंट भाई बहुत टाइम से परेशान हो रहा है, वो काफ़ी कमेंट्स आते हैं मेरे पास भी, ठीक है। बाकी एमपी गवर्नमेंट को ऐसा नहीं करना चाहिए, कहीं ना कहीं भाई उन्हें एम्प्लॉयमेंट की तरफ भी जो है ध्यान देना चाहिए। जिस तरह से भाई एमपी गवर्नमेंट में चल रहा है कि भाई रोज़गार के जो मामले हैं वो एमपी गवर्नमेंट में बिल्कुल ना के बराबर हैं। और यहाँ पर जो है आप देख सकते हो कि भाई लगभग पाँच साल के भीतर जो है आईटीआई स्टूडेंट को कोई भी परमानेंट जॉब यहाँ पर डिपार्टमेंट के द्वारा नहीं मिली है, ठीक है। तो यहाँ पर भाई हमको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। ये जो डेट है इसका देखो भाई, ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन अगर दो से तीन साल डिले होकर एग्ज़ाम होता है तो भाई एक स्टूडेंट जो अपनी सिचुएशन के साथ जो है भाई वो ही समझ सकता है कि एक स्टूडेंट पे इस चीज़ का क्या असर पड़ता है भाई, उसकी फैमिली पर इस चीज़ का क्या असर पड़ता है, ठीक है। अगर जो चीज़ देखो भाई, हर चीज़ जो टाइम से होती है तो फिर एग्ज़ाम भी टाइम से होना चाहिए, टाइम से रिजल्ट आना चाहिए और हर चीज़ जो है भाई यहाँ पर क्लियर होना चाहिए कि यहाँ पर भाई इतना कट ऑफ गया है और इतने इतने स्टूडेंट सिलेक्शन हुए हैं, वो हर चीज़ का यहाँ पर क्लियर होना चाहिए। लेकिन जिस तरह से भाई शेड्यूल चल रहा है तो लगभग एक साल से तीन बार जो है रिक्रूटमेंट को भाई यहाँ पर पोस्टपोन किया जा चुका है। इस एक साल में लगभग तीन बार जो है, चार बार रिक्रूटमेंट को जो है डेट एक्सटेंड किया जा चुका है। अब भाई इस बार व्यापम क्या चाहता है ये तो नहीं पता, मैं खुद वेट कर रहा हूँ भाई एमपीटीओ का जैसी रिक्रूटमेंट आए उसकी फुल जो है डिटेल्स आप तक मैं पहुँचा पाऊँ। लेकिन जिस तरह से भाई जो व्यापम और एमपी गवर्नमेंट में जो चल रहा है भाई, इसका तो यार क्या ही कहना है, मतलब उसका कुछ नहीं कह सकते। बाकी फ्रेंड्स अभी ये जो एग्ज़ाम डेट है इसकी कहीं ना कहीं आपको अब सितंबर है, अक्टूबर या नवंबर अगर यहाँ पर फिर से अपडेट होता है तो इसका नवंबर तक जो है फिर से डेट को पोस्टपोन किया जा सकता है, ठीक है। नवंबर तक अगर यहाँ पर जो अपडेट जारी होता है फिर से तो नवंबर या अक्टूबर लास्ट या नवंबर तक फिर से इस डेट को एक्सटेंड किया जा सकता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर भाई डिपार्टमेंट का कोई भी विश्वास नहीं किया जा सकता, डिपार्टमेंट एक्चुअली चाह क्या रहा है, ठीक है। रोज़गार देना भी है एक आईटीआई स्टूडेंट को या नहीं, ठीक है। तो कब तक एक स्टूडेंट वेट करता रहेगा इस रिक्रूटमेंट को लेकर कि एक भर्ती जो है भाई उसको भी लगभग तीन चार साल हो गया भाई डिले किया जा रहा है, ठीक है। 2016 का रिक्रूटमेंट जो है 2022 तक यहाँ पर जो कंप्लीट नहीं हो रहा, तो लगभग आप मान के चलिए कि छः से सात साल हो गए 2016 के रिक्रूटमेंट के बाद। अब न्यू रिक्रूटमेंट में मान के चलिए आप लगभग छः से सात साल हो गए हैं कि भाई अभी तक जो है दूसरा रिक्रूटमेंट की प्रोसेस इनकी जो है भर्ती पूर्ण नहीं हो रही है। तो भाई इसका डिसीजन आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। बाकी मेरा काम था भाई ये चीज़ के बारे में अपडेट देना, ठीक है। अब बाकी जैसे ही इसका जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी होता है भाई अपडेट मैं आपको दे दूंगा। बाकी जिस तरह से डिले हो रहा है भाई इसकी स्टूडेंट की लाइफ पर तो काफ़ी ज़्यादा असर पड़ रहा है फ्रेंड्स, ये चीज़ आप ही समझ सकते हैं। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, ख्याल रखें, जय हिंद।